और जो सब्द है, दो सब्दों से मिलके बना एत भाजोड रग 0 जहां इंहां का प्रकास का मिन्यिव निकलता है जिस भुखंड से उस भुखंड को भारद क आते हैं और वह भ्न को प्रकास मेरे वाला संपुर्ण विश्व को मानवकर का पड़ाने वाले विश्वुर्ण तथाकर ग्वत्म बुद्ध के चर्णों में बंदन अभिलान जर्ते हुए आज इस संग्मित्रा इंटर्णेशनल स्कूल के प्रांगा में वबस्तिक हमारे सवतुन मात्री सक्ति जी जादा शादा ननुन करता हुए साथ ही यहां वबस्तिक दर्सक देजाओं में बैठें हमारे कमाम अभिबाबा और तर्पश्चा मंचा सीन अतिथी गर्ट जिनको हमने निवेदन करके आज के बीच इस प्रांगान के आज लाया है एक सवर में चुकी समय की नजागत को देखते हुए चुकी सर का कीमती समय है इसलिए सर बात भी कर रहे थे कि अब चुकी पटना में भी कार्सक्राम है जैसा कि आपको सर भीनित है अब चुकी सर का मन्यें मुठमत्रे जी के साथ कार्सक्राम है तो उसलिए हम रोग इसको सिर्थ कराए कि सर जब तक आप लोगो पस्कित नहीं होगे ये कार्सक्राम सड मित्रा का जो है ये पावन माटी पावन मिन काना है कारण में सर जब पूचे तो हमने यही का कि सर आप आज से पहले 137 मंदिर दीन दयाल उपाद्याय ऐसे विद्यालियों में तो जरूर अतित्थी बने होंगे कभी सावित्रेश शुशिव यार और संगित्रा इंटरेस्टन में भी रोप्रा करण लेकर आई हो तो आप मेरी भावनाओं को समझ रहे होंगे जिस विचा धारा की बात कर रहे हैं और खासकर यह सवरा का सोग लब करता है हमारी इस भावनाओं को समझ रहे होंगे कि हम अपने बेटे और बेटियों को अपनी बच्चियों को अगर बहुत धंसन पदा नहीं है तो अगर इतनी सिक्षा नहीं दे सकते हैं तो इतनी सिक्षा जरूर दीजिए कि भारत के सम्मिलान के उस प्रस्तावनों में जो बाते लिखी गई हैं उसको अच्छर सा पढ़ ले और पहलतर समझ लेगे बस उतना ही अगर कर लिया तो वो लड़ना सीख जाएगी और जो लड़ेगा वो पढ़ेगा और जो पढ़ेगा वही लड़ेगा और पढ़के लड़ने वाला ही अंत में युद्ध का विजेता हुआ क्योंकि लाई तो हमने बिहार की धर्टी पर चटिस गड़ की धर्टी पर हमारे भाई बंदू ही लड़ रहे और कारगील के बॉडर पे हमारे भाई बंदू ही लड़ रहे लेकिन क्या जीत जहां जिस चीज को जीतने हम चले थे क्या उसको जीत पा रहे हैं इस अजाब भारत मी यह ठाई हज्जा साल पहले इस परतीमा को देखें कि जिसने पूरे बिसर नो जीत लिया या यूँ कहिए कि वो खुंधा दाको अंगली माल जिसको इनों ने बिना हत्यार के जीत लिया और जीता सुनार नहीं किया जीता ही नहीं बल्कि उसको भी एक सिख्षक बुणा दिया कितनी अपार सक्ति इस घुरू में जिसमें उसकी हत्या नहीं की बल्कि उसको सिच्छत बना दिया जहां तक बात हमारे अधिती लोग करने थे क्यारेक्टर नहीं तिपता की जिसमें हमने एक अम्रफाली नाम की विश्चा को भी बहुत बड़ी सिच्छा बना दिया यह सक्ति है यह सक्ति है और यह सारी सक्तियां तरही में कहीं इसी प्रांगण से होकर भी रखते हैं तो इसलिए मैं बहुत जाला नहीं कहते होगे आज इस प्रांगा में इस विद्यालेक के जो निर्माता है वह स्थापक है और सबसे बड़ी बात जो यहां से भूशना कर रहे थे कि इसकी जो इंट जोड़े है मंसूर आरंग साभ अभी तक तो हमने बहुत से काश्क्रम प्रांगा तो अंत में जब सुंदर बन जाता है तो फिर राजा कहता है कि अशना हांच कटवा दो कि ऐसा सुंदर दुवारा ताज महली ना बना सकता लेकिन पहली वार हमने देखा है इस प्रांगा में आकर और यह तथा कर बुद्ध की गृपा है कि जो मिस्तरी जो यह है तथागत पुद्ध की समता बंदूतों मैत्री कर जा और मैं समस्ता हूं यही सिर्द्याले से हमेशा बारंबार निकलना चाहिए इस देश का भारत तथा कथी कुछ लोग कहते हैं कि राजा भरत के नाम कर पढ़ा लेकिन मैं बोलता हूं कि मैं आपको और शदन को बताओं कि भारत के नाम पे नहीं यह भारत जो सब्द है दो सब्दों से मिलके बना है भाज योड़ रर्थ भार मतलब होता है भाद आपको जिसको भास पर करते हैं सुर्ज ग्यान और रर्थ मतलब जहां कंटिम्यूर कार रथ जहां ग्यान का प्रकास का इंद्वियू निकलता है जिस भुखंड से उस भुखंड को भारत आते हैं और वह अप्यान को प्रकास निकालने वाला ये तथागत को अत्म बुद्धु बताएए उस मार्टि के हम लोगों तो हम यहीं से उस बीच को पत्यार होते करें कि फिर से यह विस्व गुरू बने और विस्व के लोग दूसरे देशों के लोग यहां पढने के लिए हैं इसलिए जाते जाते अभी हमारे उधार्ट करता महदे नाइटी पढ़ना के प्रपिसर सहाब ने कहा कि उधारन दिया है इस विड्याले के सिख्षक और सिख्षिकाओं के लिए उन्होंने क्या कहा आईटी डेली का जो विड्याले है उन्हों चोटी सी बच्ची का अबिश्व कराया था उन्होंने क्या कहा तिन-चार साल कि इसको पेंसिल नहीं देना है इसको पुणने के लिए बात दिमत की जीए राए ता इसको आप सिखाएंगे यहीं से बच्चे का जो है यहां इंटलेक्शन लेवल बढ़ेगा ग्रोह करेगा कभी भी बच्चे को भोकल बढ़ने दिए अगर घर में छोटा बच्चा बहुत बोलता है तो अकसर हमारे बड़े मुझूर करने को लेगा जादे हैं अभी तुम्हा यह डिरेट करते रहें भाले जोटी बोलता रहा तो बोलते बोलते करुंचें कि Almost अगर पर भोकल किसी को बता है कि Việt क्या लेकिन आज हम सुमके सथय हैं क्योंकि उनके पास बोलने की कला रहा उनके बोलोंने जहां व farmers agriculture बिड़ाने कि ऊंपने। इसलिए कभी भी किसी भी पर्चर को जब वोकल होता है आपके मिद्याले में उसको दबाईयों नहीं सप्रेस नहीं कीजिए और एक बड़ा कंफीर सा सब्द है जिसको हम सर्यामी उज़ करते हैं खासकर मिद्याले में मांट साथ गुरूजी आप भी और यहां जितने विसी सिख्षक है में हमसे भी विद्याले में एक सब्द का बारन बार इसमाल किया जाता है वी द्याले में और क्लास में हम क्या कहते हैं गदा कहीं संज़ लेया है यह इतना ग्रमार्वन सब्द है गदा हाँ कि नाइटी नाइट परसेंट जो सिछक्षट है वह जो चुड़ते हैं तो बच्चे को मारते हैं सुधार में के लिए एक मार भी अपने बच्ची को मारती है लेकिन सुधार में के लिए तो एक टीचर एक सिछक सिछका भी बच्चे को डाखते हो करते हैं करा कहीं के तुमको समझे में नहीं आ रहा है अरे भाई जब उतको समझे में आता तो यहां आता यह आया किसी है और इस बार के मैं बड़ा कंफ्यूजन में हूँ चुकि आज हम हमारे बीच गनवाई लोग है और हमसे विद्वार में है गार्जियन है विभावक है सर्थ यह प्रस्ट बारव बार मेरे में चलता लाता था चुकि मैं साइंस का स्टुडेंट रहा हूं मैं भी इस पेसा से चुड़ा हूँ तो मैं सोस्ता था कि कभी घोड़ा और बक्री को बात करते देखा है आपन करुने कर समय एक क्लास में अधर साइन विभने में अब होगग अधर पढ़ाने आपका और जंकर रहे हैं तो यह अधर वाला गधा है कि जब इधर वाला गधा Hag immens matter कि इधरा यह तो गधा सपार करता कि मिलीज़य और कि मतलके हुस्इinky हम साफ जूपकषल का निपीश keeping इसने इस बात का आज से जितने भी सिक्षकर इस विद्याले के प्रांगा में संकत लिजी आप लो कि तभी बच्छों को गधा नहीं कि लिए क्यूंकि मैंने तो काना छोड़ दिया कि यहीं से भाषा जाली की बात आरही तो उसका छेर करेंगे और चुकि समय बहुत जादा होगया है बहुत अधिक समय नहीं लूँगा अभी-भी शौक में एक बात कह दूँ चुकि यहां मुहद विद्वान जनाएं हैं अपनी बात रहके गाएं तो देखें इस बात पर मुझे बस इतना ही कहना है चुकि सम्राइट असोग क्लब के कास करता हम सर बहुत ज्यानी नहीं हमारा संगठन जो है बहुत पढ़े लिखों का संग सब्सक्राइब लेकिन मेरा बस यही कहना है कि जो घ्यानी है जो भिद्वान है मैं अपने कास करता हूं और जो हमारे विजयाधारा पर काम करें जो शावित्री को लेकर चब रहे हैं जो इस अच्छा को लेकर आगे बढ़े हैं इसको हथियार बनाना चाहते हैं कि ड्लमश्य वह तो ज्यानी हैं उनकों को सिर्फ बाप काटी है है और हम और आप जूभनु है हमें यह स्याव रात काटी है हमें यह अध्यारी रात काटी है इसलिए अपने इस जज़वे भरा कर अर जाह तर बात आ रहे हैं इंग्लिस में की सिदिशी या किसी ध्यार कर दो रहे हैं एक आतांचा लोग सा पैदा होड़ी एक इंगलिज चीखना चाहिए जरूर सिखना चाहिए आज का वर्त का माणना नहीं इंगलिज चीखें या तो भी कॉनिकेट कैसे करें वाँ तो उसे इंगलिज की बातों में सर शीच्छा किस लिए जरूरी है और सब्सक्राइब करें चाहिए उसके लिए चाहिए उन्होंने कहते हैं और जिस दिन इस चाहर बातों को पढ़कर अपने अंदर उतार लिया समझ लेजिए यह तो इस फिल से सोने कुछिडिया बन जाए हैं अब क्यां से सुनेगा एक से पहला लोग दूसरा लोग तीसरा लोग तो सब्लोग पार कर जाते हैं और उसको फोलो भी करते हैं लेकिन चौथा जो बीयमें डेलर आयो का डेलर से नौथिस में आये में तो उन्होंने सायद इस चौथे प्रसुन का ही जवाब एसाइनमेंट के रूप में मांगा उस देवर कमिशन का चार जोरी हो थे तो पहला सीच्छा का क्या मतलब होता है हम सीखते क्यों है तो चार सेंदेंस में हो है कि लर्निंग किस लिए ज़र में तो लर्निंग तु यो डू चार बाते हैं लर्निंग तु अब इन चार बातो जैसे चार आ रहे सकते हैं जारू अंब इसलिए पढ़ते हैं कि कि शीज को जानने के चान वा किसी चीश को जानने के लिए हम पहले पढ़ते हैं, और जब उस चीश को जान लेते हैं, कि भाई, बाई, बायलोजी में क्या होता है, इंजिनिरिंघ में क्या होता है जब जयान लेते हैं, तो दूसरा स्टेप आता है learning to do, learning to know के बार learning to do, जब वह घ्यान आप अर्जित कर लेते हैं, तो उसको आप practically करने जाते हैं, अगर आप इंजीनियर हैं, तो खर बनाइए, रोग है, अगर आप scientist बने हैं, तो कुछ ऐसा instrument आईस्कार कीजिए, अगर आप कर लिए तो तो लार्निंग के लिए भी चले गए अब तीसरा स्थ में बता रहा है जो डॉक्तर बन जाता है इंजिनिर बन जाता है आईस बन जाता है तो तीसरे फेज़े चला जाता लार्निंग तुमोग का पाना यहे फढ़ने का लोर्निंग ब्ली पतम एक्षम और अब में समाज में कोई जट ही नहीं तो सिच्छा का मतलब होता है त्वी सरा कि आप समाज में है क्या यह पत्रा चलना जाहिए जैसे कोई कादारी वाइब भूट बड़ा ख्यातिक आप डॉक्तर है डॉक्तर सिपी ठापूर वो पाल नरा है तो यह वसिस नरा है एपीजे कलाम तो एक्चुली एपीजे कलाम को आप इसलिए जानते हैं कि उन्होंने तीसरे स्टेप को भी क्रॉस कर दिया था लेकिन चौथा जो गौर है उसका उत्तर उनको भी नहीं मिला और सायद दिया उत्तर के विस दुनिया को छोड़ गया और चौथा एससे क्या था उसने यह जाना पहला क्या था पढ़ना पढ़के कुछ करना अब करते हूं उसमें इतना माहिर हो जाना कि उसी नाम से आपको लोग चानने होगे और चौथा और चौथा और आपने कौन सा ऐसा काम किया कि आपका समाज एक साथ बंद के रहे एक चुप को कर रहा है अगर जिस दिन आपने इसको कर दिया तब सिच्छा का चारों से आपने पूरा था आपके लिएम आपके डियेम आपके डॉक्तर बनने से समाज को क्या था वो तो लर्निंग तू डू लर्निंग तू नो लर्निंग तू पी है समाज को आपने पेड खजूर और पंठी को चाया नहीं फला ही रदिए और आए दिन ये होता है समाज के अंगनी पंठी में बैठने वाले लोग उसी ग्रों से निकल के जाते हैं और पहुँ दूर बैठ जाते हैं कभी तो पे वैट सोसाइटिक पे काम की जी और जिस दिन आप करने रहेंगे समझ साथ मैं कोसिस करूँगा कि आपके हमारे समाज के चुतने लोगे OMG किसी ने मुझे भी तो मुझे भी लगा तो लिया हो और समाज को कैसे ऑंठ कर जिस दिन इस देश को फिर से अखंड सारे जाती धर्म संप्रणाय के लोग मैंत्री भाव से रहने लगें समझ लीजे कि इस देश में सिक्षित लोगों की संख्या बढ़ रही है और जब तक यह नहीं हो रहा है तब तक समझ लीजे यह दमी सिक्षित लोग हैं यह बस इंद स्वूल से आवान करूंगा और तमाम हमारे विजा ठारा के लोगों से कि खवराइय नहीं यह जिक्षा का अधर जगाते चलेंगे साथियों नेशनल जन्मंच को सबस्क्राइब करें, साथियों बेल आइकन की घंटी को बजाएं